जय श्री राधे दोस्तों, आज हम आपको कार्तिक मास में किए जाने वाले तारा भोजन की कथा सुनाएँगे। तारा भोजन के लिए दो बहुत ही पौराणिक कथा है। इस वीडियो में मैं आपको अपनी पहली तारा भोजन की कथा सुना रही हूँ। दूसरी कथा सुनने के लिए आप मेरे चैनल पर जाकर दूसरी तारा भोजन की कथा सुन सकते हैं। तारा भोजन की कथा सुनने से व्यक्ति की सभी मनोकामना पूर्ण हो जाती है। तारा भोजन रखने के लिए आपको कार्तिक मास के पहले दिन से व्रत रखना होता है और तीस दिन तक लगातार व्रत रखने का नियम होता है। इसमें व्यक्ति को तारा भोजन व्रत रखने वाले व्यक्ति को तारा देखकर शाम के समय तारे को अर्घ देकर व्रत करना चाहिए और व्रत की कहानी सुननी चाहिए। तारा भोजन की कहानी इस प्रकार है। एक राजा था और उसकी बेटी तारा भोजन व्रत करती थी। उसने अपने पिताजी से कहा कि पिताजी, मुझे एक लाख तारे बनवा दो, मैं दान करूँगी। राजा ने सुनार को बुलाया और कहा कि मेरी बेटी तारा भोजन करती है, तुम नौ लाख तारे बना दो। सुनार सूखने लगा तो उसकी पत्नी ने पूछा, तुम उदास क्यों हो और तुम दिन पे दिन कमज़ोर होते जा रहे हो? तब सुनार ने कहा, राजा ने मुझे नौ लाख तारे बनाने को कहा है, मैं कैसे बनाऊँ? मुझे तो तारे बनाने ही नहीं आते। राजा की बात है तो मैं उन्हें मना भी नहीं कर सकता, इसीलिए मुझे चिंता सता रही है। तब सुनार की पत्नी ने कहा, इसमें परेशान होने की क्या बात है? गोल सा पतरा काट कर कलियाँ काट दो और राजा को दे दो। अपनी पत्नी के कहे अनुसार सुनार ने बहुत से तारे बना दिए और राजा को उन्हें दे दिया। राजा की लड़की ने नौ लाख तारे दान दिए। भगवान जी का सिंहासन डोलने लगा। भगवान बोले, देखो मेरे नेम व्रत कौन कर रहा है? तीन कूट देखा तो कोई नहीं था, चौथे कूट देखा तो राजा की लड़की तारा भोजन कर रही थी। भगवान ने कहा, उसे लेकर आओ जिसने इतना कठिन व्रत किया है। भगवान के दूतों ने लड़की से कहा, चलो तुम्हें भगवान जी ने बुलाया है। उसने कहा, मैं ऐसे नहीं जाऊँगी, मैं तो सारी प्रजा को लेकर जाऊँगी, उस सुनार को लेकर जाऊँगी जिसने मेरे लिए तारे बनाए, जिसने कहानी सुनी, सबको लेकर जाऊँगी। लड़की की बात के सामने भगवान को झुकना पड़ा।
भगवान के दूत उसके लिए एक बड़ा सा सिंहासन लाए कि चलो। वह कहने लगी हाँ अब मैं चल पड़ूँगी। सभी को विमान में बिठाकर वह चल पड़े। रास्ते में राजा की बेटी को अपने ऊपर बहुत घमंड हो गया कि यदि मैं तारा भोजन व्रत न करती तो इन सब लोगों को स्वर्ग की प्राप्ति कैसे होती। लड़की ने ऐसा मन में विचार किया। ऐसा विचार करते ही दूतों ने उसे बीच रास्ते में नीचे उतार दिया। दूत जब भगवान जी के पास पहुँचे तो भगवान बोले, इन सब में तारा भोजन करने वाली लड़की कौन सी है? दूत बोले कि उसे अपने ऊपर घमंड हो गया था, इसीलिए हम उसे बीच में रास्ते में ही छोड़ आए हैं। भगवान जी बोले, उसे वापस लेकर आओ। लड़की ने सात बार क्षमा मांगी। क्षमा कीजिए, क्षमा कीजिए, क्षमा कीजिए, क्षमा कीजिए, क्षमा कीजिए, क्षमा कीजिए, क्षमा कीजिए भगवान। इस कहानी को कहते सुनते सभी की वैसे ही भगवान जी क्षमा करें जैसे उस राजा की लड़की को क्षमा किया है। भगवान जी ने उस राजा की लड़की को क्षमा कर दिया और स्वर्ग प्रदान किया। ऐसे ही इस कहानी को कहते सुनते सभी को भगवान जी क्षमा करें और सभी को मोक्ष दें, स्वर्ग प्राप्त हो, सभी की मनोकामना पूर्ण हो। बोलिए जय श्री कृष्ण भगवान जी की जय। आप मेरे चैनल पर जाकर तारा भोजन की दूसरी कथा भी सुन सकते हैं। कार्तिक मास में इसको हर रोज सुनने से बहुत ही शुभ फल मिलते हैं। बोलिए भगवान श्री कृष्ण जी की जय।